हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? जस्ट अभी खाना खा, खाना छोड़ के यहाँ पे आई हूँ वीडियो के लिए कि मैंने कहा चलो विहान को दिया, उसको खाना खिला दिया, फिर मैं कहा मैं बाद में खाऊंगी, पहले आप लोगों से बात कर लेती हूँ। देखिए आज सुबह की मेरी सारी वीडियोस गई, लेकिन ना यहाँ पे ना कुछ लोग ऐसे हैं जानबूझ के कमेंट में लड़ाई करवाने की कोशिश करते हैं या गलत मतलब उसका पक्ष लेके ये मतलब बातों को घुमाते हैं। मैं यहाँ पे ये वीडियो इसलिए बना रही हूँ क्योंकि देखो मैं मतलब मैंने वीडियो में सिर्फ इतना बोला था कि आज से तीन साल पहले एक यूट्यूबर थे, उनके हस्बैंड की जब किडनी ख़राब हो गई थी तो सबने यूट्यूब पे हेल्प करी थी अकाउंट डिटेल्स आईएफएससी कोड के थ्रू यूट्यूब पे, और उनका उनका ट्रांसप्लांट हो गया था। मेरा उस वीडियो में सिर्फ कहने का मतलब इतना था कि ये कह रही थी मैं कि पहले आप पहले के टाइम में जब आज से तीन साल पहले यूट्यूब पे पॉलिसीज़ और गाइडलाइंस अलग थी, उस टाइम आप अपना अकाउंट डिटेल्स दे सकते थे आप वीडियो में, और मेडिकल रिपोर्ट्स भी दिखा सकते थे, मतलब ये चीज़ें हो अपनी प्रॉब्लम बता सकते थे, हमें पैसों की ज़रूरत है, और यूट्यूब पे लोग अकाउंट मांगते थे कि हमारा अकाउंट नंबर दो और पैसे डलवाओ, वो सब हो जाता था। लेकिन आज के टाइम में मैंने सिर्फ वीडियो में ये बात बोली थी कि यूट्यूब गाइडलाइंस चेंज हो चुकी है और अब यूट्यूब में नई पॉलिसी कर रखी है कि मैंने मेरे पास खुद एक यूट्यूबर आए थे जो जिन्होंने बोला उनकी दो वीडियो डिलीट हो गई थी जिसमें उन्होंने अपना वीडियो के अंदर आप अपना अकाउंट नंबर नहीं दिखा सकते, आईएफएससी कोड नहीं दिखा सकते, आप कमेंट में भी पिन नहीं कर सकते हो कि आप वीडियो में बोल दो कि कमेंट है या डिस्क्रिप्शन में हमारा अकाउंट डिटेल है या आई I F C code है कि इसमें पैसे डलवा दो, इवन कम्युनिटी में भी नहीं डाल सकते हो। ये बहुत स्ट्रिक्ट है यूट्यूब इस चीज़ के ऊपर आज के टाइम में। ये बात मैंने बोली थी, मैंने सिर्फ एक जागरूकता फैलाने के लिए बोली थी। मैंने कहा था कि फंड रेज कर सकते हैं, पर फंड रेज का एक यूट्यूब पे एक प्रोसेस है जिसके थ्रू आप कर सकते हो। अदरवाइज लाइव में क्या होता है, हम लाइव करते हुए उसमें कुछ वो होता है, कुछ होता है उसमें आप ना क्लिक करके आप किसी को पाँच सौ रुपये तक दे सकते हो उसके अंदर, वो पाँच सौ रुपये ना यूट्यूब फिर यूट्यूबर के अकाउंट में डाल देता है। मतलब आप कहते हैं ना एक thanks giving के तौर पे आप उस, उस यूट्यूब के प्रोसेस के थ्रू आप लाइव में दे सकते हो पैसे। हाँ, क्योंकि लाइव के अंदर क्या होता है, ऑप्शन होता है कि खुद से कि आप इतने रुपए दे सकते हो जैसे अपनी मर्जी से, उसमें भी कुछ इस तरीके से लाइव करते हैं। लेकिन वो वो चीज़ अभी इस, इस बात पे लोगों ने मेरे को कमेंट किया, मैं कमेंट पे जवाब देना चाह रही थी, फिर मैं कहा बड़ा कमेंट लिखूंगी, क्योंकि देखो जो अगर मान लो वो मेरी वीडियो देखेंगे उनको भी मन में ये चीज़ जाएगी। मेरे को ये बोला गया कि तेरी हाई पड़ रही है, तू चाहती नहीं, उसीलिए उसका हस्बैंड फिर से बीमार होने लग गया है, तू देख के खुश नहीं, तेरा तो हस्बैंड है नहीं, तू दूसरों के हस्बैंड को देख के भी सोचती है कि वो भी बिना हस्बैंड के हो जाए, मतलब इस तरीके का घटिया कमेंट किया हुआ था। और देखो मैं यहाँ यूट्यूब पे काम करती हूँ तो मेरा किसी के साथ देखो लड़ाई झगड़ा नहीं है। हाँ मनमुटाव हो सकता है लेकिन लड़ाई झगड़ा नहीं। कई बार ऐसा होता है, कई बार कुछ चीज़ें हम आपके मन में बैठ जाती हैं, और लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि मेरा किसी के साथ यहाँ झगड़ा है या कुछ है या मैं किसी का बुरा चाहूँगी। इवन मैं ही उनमें से एक हूँ जो, जो अभी तक मतलब मैं इमोशनली बहुत ही ऐसी पर्सन हूँ कि मेरे से किसी का दुख दर्द देखा नहीं जाता है।
शुरू से मेरा नेचर ऐसा रहा है। बल्कि मेरे को ना, मैं जब मुझे पता चला था ना कि उनके हस्बैंड का दोबारा से ऐसे ऐसे दिक्कत हो रही है तो मैंने खुद जाके, बल्कि मेरा तो उनसे बातचीत भी नहीं थी, मैंने खुद वीडियो के नीचे कमेंट्स किए, फ़ोन भी किए मैंने हालचाल पूछने के लिए कैसे है उनके हस्बैंड। और मैंने भी यही बोला था उनको कि हाँ अपना घर चेंज कर लो, क्योंकि मैं ये इसीलिए बोला था कि वो घर छोटा है और छोटे घर में क्या होता है ना कि जो मैं आपको बात बताऊँ, जो किडनी के जो पेशेंट होते हैं ना, जिनके सब या चाहे वो डायलिसिस पे हो चाहे वो ट्रांसप्लांट पेशेंट हो, उनको एक अलग कमरा चाहिए होता ही होता है, एक बाथरूम और एक कमरा सेपरेट होना ही चाहिए, क्योंकि उन उनका जो इम्यूनिटी होता है बहुत लो हो चुका होता है और उनकी बॉडी इन्फेक्शन बहुत जल्दी कैच करती है। तो मैंने यही बोला था कि बच्चों को अपने आप को दूर रखना ज़रूरी होता है, क्योंकि उस कमरे में, जिस कमरे में, क्योंकि मैंने देखा है हमारी भी एक फैमिली में थे कोई ट्रांसप्लांट हुआ था जिनका, और छः पाँच छः साल से अच्छा चल रहा था उनका, तो उनका क्या था, मतलब सनी की फैमिली की तरफ का था, मैंने देखा था कि उनका बाथरूम अलग रखा जाता है उनका, और कमरा जिस कमरे में ट्रांसप्लांट पेशेंट रहता है ना उस कमरे में कोई नहीं जाता, कोई भी नहीं जाता है। क्यों? क्योंकि कोई ऐसे बाहर ऐसे जैसे हम कैजुअली हम बैठते उठते हैं किसी के साथ, वैसे हम किडनी पेशेंट के साथ नहीं बैठ उठ सकते, उसको एक सेपरेट पोर्शन देना ही देना पड़ता है। क्योंकि जो किडनी होती है ना, चाहे वो डायलिसिस और ट्रांसप्लांट में क्या होता है ना कि हम दूसरे का अंग लगाया जाता है शरीर में, तो बॉडी क्या करती है उस अंग को ना मतलब एक तरीके से अगेंस्ट चलने की कोशिश करती है। जैसे हमारा इम्यूनिटी होती है तो हमारी इम्यूनिटी क्या करती है, कोई भी जैसे हमें खांसी जुकाम होती है उससे लड़ती है, उसी तरीके से हमारे अंदर कोई आप बाहर का ऑर्गन लगा दोगे तो वो उसे ख़त्म करने की कोशिश करेगी हमारी इम्यूनिटी। तो इसीलिए क्या होता है ना, उनको ऐसी दवाइयाँ दी जाती है किडनी ट्रांसप्लांट पेशेंट को जिनसे उनकी इम्यूनिटी डाउन हो जाए, ताकि उनका शरीर उसकी जो किडनी को अटैक ना कर पाए जो दूसरी किडनी होती है। और उस इम्यूनिटी को कम करने के लिए जो दवाई दी जाती है उनकी वजह से उनका शरीर इतना कमज़ोर हो चुका होता है कि अगर उनको थोड़ा सा भी इन्फेक्शन हो उनको यूटीआई भी हो जाता है और भी अलग अलग तरीके की बीमारियों के लिए वो ससेप्टिबल हो जाते हैं। तो इस वजह से ना उनका, और सब सबसे चीज़ डायलिसिस जो पेशेंट होते हैं उनको भी बहुत सेपरेट रखना पड़ता है, क्योंकि उनके ना अंदर जो नसें वगैरह होती है ना उनमें कई बार इन्फेक्शन होने का डर रहता है। उनको कुत्तों से, जानवरों से थोड़ा सा दूर बना दूरी बना के चलना चाहिए, क्योंकि उनके जो इन्फेक्शन हो, होने का डर रहता है। इसलिए साफ़ सफाई बहुत ज़रूरी होती है। उनकी बेडशीट्स बार बार बदली जाती है, जैसे दिन में दो से तीन बार बेडशीट्स बदली जाती है। उनका कवर, उनके कपड़ा, उनके घर कमरा जिस कमरे में रहते हैं पूरा अच्छे से सैनिटाइज करके रखना ज़रूरी पड़ता है हर तरीके से, ताकि कल को कुछ भी इस तरीके का इन्फेक्शन ना हो। तो देखो, मैं किसी के लिए कभी कोई बुरा नहीं सोचती, बस मैंने इतनी ज़रूर एडवाइस दी थी। मैंने ये बोला था कि जब ट्रांसप्लांट के बाद ना घर ऐसा ले लेना चाहिए था उसी वक्त जिसमें दो कमरे हो, जिसमें अलग सेपरेट पोर्शन मिले। अभी भी ठीक है मतलब मिले, लेकिन ऐसा रूम, अभी भी ऐसा रूम देखे जिसमें बाथरूम अलग हो, क्योंकि मेरे को खुद मेरी मम्मी का लगता है, मेरी मम्मी को अभी किडनी की प्रॉब्लम नहीं है, पर वो शुगर की वजह से उनको यूरिन इन्फेक्शन बार बार हो जाता है। तो अब हमारे घर में क्या है ना, हमारे घर में एक ही बाथरूम होता है, आपको पता ही है। अब उस बाथरूम में मैं भी जाती हूँ, विहान भी जाता है, मम्मी भी, तो हमारी वजह से भी क्या पता मम्मी को यूरिन में इन्फेक्शन हो जाए, उस चीज़ का डर हमेशा बना रहता है। शुगर के पेशेंट्स को बहुत जल्दी इन्फेक्शंस कैच करते हैं, वो किडनी इन्फेक्शंस बहुत जल्दी हो जाता है, फीवर आना, शुगर खुद में इतनी बड़ी बीमारी हो ना हो, लेकिन शुगर की वजह से कितनी बड़ी बड़ी कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हो। इसको हल्के में मत लो बिल्कुल भी, क्योंकि मैं समझती हूँ शुगर ऐसी है जो कभी एकदम से लो, कभी एकदम से अप हो जाएगी, अप हो जाएगी तो अंदर से आपके शरीर को खाती है ये शुगर, बहुत गंदी बीमारी है ये शुगर। क्योंकि अब मेरी मम्मी को है ना, तो मुझे पता है, मेरी मदर की मैंने हालत देखी है और मैं वो टाइम मैं बहुत अच्छे से समझती हूँ, क्योंकि पिछले कुछ महीने जब मेरी मम्मी की हालत बहुत ज़्यादा नाजुक थी ना, मुझे पता है कैसा माहौल हो जाता है घर का, कैसे हम ले लेके घूमते हैं हॉस्पिटलों में, कितना परेशान हो जाता है। हम ना नॉर्मल डे के लिए तरसने लग जाते हैं कि वो नॉर्मल डे कब आएगा, जब हम नॉर्मली अपने घर में आराम से बैठ के रात भर आराम करेंगे सुबह, क्योंकि हॉस्पिटल के धक्के खाने आसान नहीं होते, कहने की बात होती है पर इंसान बहुत फ्रस्ट्रेट हो जाता है, ये बात बिल्कुल सच है, क्योंकि मैंने धक्के खाए हैं हॉस्पिटलों में मम्मी के टाइम में, मम्मी के केस में, उस टाइम कैसे कैसे लेके जाया करते थे हॉस्पिटलों में, तो <laughs> कहने की बात है बट बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इस तरीके के देखिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि कमेंट मेरे पास मत किया कीजिए, मैं किसी का कभी ना तो बुरा कभी कल चाहा, और ये बात भी मैंने इसीलिए बोली थी वीडियो में, अकाउंट नंबर्स वगैरह नहीं देने चाहिए, क्योंकि कल को किसी के भी चैनल पे, हाँ यूट्यूबर्स हैं उनको पता होना चाहिए एक दूसरे को, क्योंकि कई बार नहीं पता होता और उनके चैनल पे कल को प्रॉब्लम ना आ जाए, इसीलिए मैंने बोला था कि मेडिकल रिपोर्ट्स भी नहीं शेयर करनी चाहिए, चाहे आप खुद गाइडलाइंस पढ़ लीजिएगा, उसमें यही बातें लिखी हुई है कि आप किसी और दूसरे पर्सन की पर्सनल डिटेल्स जैसे आप शेयर नहीं कर सकते हो वीडियोज़ में, इसमें मेडिकल रिपोर्ट्स भी शामिल होती है। तो अगर शेयर करनी भी है तो मैंने जो आपको बताया कि आप कम्युनिटी में शेयर कर सकते हो, जैसे नाम वगैरह थोड़ा हाइड करके उसमें कम्युनिटी में लगा दो अपना, एक घर एक दिन, दो दिन, तीन दिन, जब तक मतलब लोगों को अगर प्रूफ देना भी है बाद में डिलीट कर दो कम्युनिटी, क्योंकि आप वीडियो तो डिलीट नहीं कर सकते हो, क्योंकि वीडियो से आपकी अर्निंग होती है और अब वो आप रख, आपको रखनी पड़ती है और वीडियो को ज़्यादा वो सर्च में लेता है यूट्यूब। इसलिए मैं तो किसी हर, हर किसी का भला चाहती हूँ यहाँ पे, इसीलिए मैं आप जो बात होती है मैं सही गाइड करती हूँ और मैं बताऊँ, अगर जो मतलब जो ट्रांसप्लांट पेशेंट्स होते हैं ना, कई बार उनका एक से ज़्यादा बार भी ट्रांसप्लांट करवाना ज़रूरी हो जाता है। मैंने बहुत से बार देखे हैं केसेस जिसमें पहली जो किडनी हम लगाई जाती है वो काम नहीं करती, बट दूसरी किडनी काम कर जाती है। ये ऐसा भी होता है। कई बार मैंने एक केस पढ़ा था जिसमें फ़र्स्ट किडनी जो थी वो रिजेक्ट हो गई थी दो महीने बाद ही, और जो सेकंड किडनी दी ना जिन्होंने, वो पंद्रह साल तक चली उस पेशेंट की। तो वो भी कह लो कि कई बार क्या होता है ना, आपका मैच नहीं बनता सही, इस पे भी बहुत बार होता है। और आप यकीन मानो कि कल ही मैंने एक यूट्यूब पे एक वीडियो देखी, मेरे सामने आई कि नहीं, कि उन्होंने बताया कि वो 25 साल की थी और उनकी बेटी सिर्फ दो महीने की थी और उनकी किडनीज दोनों फेल हो गई थी लेडीज़ की, और क्योंकि उनके हाई बीपी रह करता था, बीपी की प्रॉब्लम थी, और उन उसके बाद उनकी मदर ने उनको किडनी दी और उसके एक एक दो साल बाद, एक दो साल डायलिसिस पे चलाए, उसके बाद उनकी जो किडनी है ना, तेईस साल हो गए ट्रांसप्लांटेड किडनी को, तेईस साल से उनकी किडनी बिल्कुल सही काम कर रही है। और अभी रिसेंट में उन्होंने तेईस साल बाद ना अपना टेस्ट करवा के दिखाया किडनी का, किडनी के एफ टी, उसमें उनका क्रिएटिनाइन सिर्फ 1.4 था, 1.39 ऐसे, मतलब तेईस साल बाद भी क्रिएटिनाइन उतने का उतने पे पड़ा। तो वो फ़र्क होता है आप किडनी ट्रांसप्लांट के बाद किस तरीके से अपनी किडनी की केयर करते हो। तो बहुत ज़रूरी होता है एक एक चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखना, तभी आपकी किडनी लंबी चलती है। कई बार क्या होता है, अब ये जो भी इन्फेक्शंस वगैरह होते हैं ये किडनी को डैमेज करते हैं धीरे धीरे से, बट और भी बहुत सी चीज़ें होती हैं। मैंने ये भी पढ़ा है कि बहुत सी चीज़ें होती हैं, कहीं जगह बार एंटीबॉडीज़ बना लेता है, मतलब फ़ॉरेन में ज़्यादा है इस चीज़ का, फ़ॉरेन में मतलब किडनी ज़्यादा चलती हैं क्योंकि फ़ॉरेन में टेक्नोलॉजी भी बहुत हाई फाई है, बाहर बाहर के देशों में ज़्यादा है, और वहाँ पे मतलब केयर भी मिल जाती है क्योंकि बाहर की कंट्रीज़ में पैसा भी बहुत है लोगों के पास, तो वो अच्छी केयर भी दे देते हैं पेशेंट को क्योंकि उनको सब कुछ मिल जाता है, अलग रूम अलग घर। अब हम लोगों के देखो ना छोटे छोटे से तो घर होते हैं, अब उन घरों में एक पेशेंट के लिए सेपरेट करना ही बड़ा मुश्किल हो जाता है, ये दिक्कतें तो होती ही हैं। तो भगवान जी से मैं तो प्रे करती हूँ, भगवान जी किसी के घर में कोई बीमारी ना आए, बड़ी मुश्किल हो जाती है। मैं भी यहाँ पे मेहनत ही कर रही हूँ, देखो दिन की दस दस वीडियो डाल रही हूँ, छोटी बात नहीं होती, फिर भी कर रही हूँ, काम भी कर रही हूँ, बच्चा भी संभाल रही हूँ, सारे काम करने पड़ते हैं क्योंकि पता है ना कि <laughs> ज़रूरत पैसे की बहुत पड़ती है और आगे आगे बहुत ज़रूरत है मुझे पैसे की, इसीलिए मैं वीडियोस बनाई जा रही हूँ। बाकी हाँ, मैंने ये नहीं कहा कि हाँ अगर किसी को पैसे की ज़रूरत है आप करिए, लेकिन मैंने एक अलग तरीका है, मैंने सिर्फ ये बोला तरीका अलग है उसके लिए, उस तरीके को फॉलो कीजिए किस तरीके से किया जाता है, जो कि मैंने नहीं इतना मैंने स्टडी किया हुआ, बट कर सकते हैं, बट उसके लिए एक प्रॉपर वे है यूट्यूब पे, उसके हिसाब से करना पड़ेगा। फंड रेजिंग का एक प्रॉपर तरीका होता है, आप उसमें कर सकते हो, लेकिन ऑप्शन आता है फंड रेजिंग का, प्रॉपर यूट्यूब ने प्रोवाइड किया हुआ है अगर आपको करवाना हो तो, बट उसमें वो प्रॉपर वो है ना कि यूट्यूब अपनी तरफ से जांचता है, परखता है, उसके बाद वो मतलब आगे आपको प्रोसीड करने के लिए गो अहेड करता है कि हाँ आपकी प्रॉब्लम जेन्युइन है, सब कुछ है, फिर आप कर सकते हो।
फंड रेज ताकि ये इसलिए करता है यूट्यूब के कल को ना मतलब कोई भी ना धोखाधड़ी वाला केस ना हो। कई बार ऐसा होता है ना कि लोग झूठ बोल बोल के भी पैसा ठग ले यहाँ यूट्यूब पे। आपको क्या पता चलेगा किसी ने कोई प्रॉब्लम उनके हो ना हो और वो कहते हैं हमें पैसों की ज़रूरत है और आप पैसे डलवा दो उनके अकाउंट में। तो ऐसी ठगी भी हो सकती है कल को। इसी ठगी को रोकने के लिए यूट्यूब की ये गाइडलाइंस हैं। बस, बाकी हाँ हम लोग यूट्यूब पे आप लोग हमसे दिल से अटैच हो, हम लोग आपसे दिल से अटैच है। तो आप लोग हमेशा हमारी मदद के लिए आगे रहते हो, ये बात तो मैं जानती ही हूँ। बस आप लोग अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा, मैं मेहनत करती रहूँगी। ठीक है जी thank you इस वीडियो को एंड करती हूँ, अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए bye bye take care lots of love.